हाय गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है मेरे चैनल Mixology Master में। आज के वीडियो में हम जानेंगे nine amazing fact of cocktails. Yes, बहुत ही वीडियो देखी होगी आपने amazing facts जो कि वर्ल्ड्स के ऊपर, हर किसी के ऊपर, हर कैरेक्टर के ऊपर और हर किसी वस्तु के ऊपर बनाई गई है। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको nine amazing facts of cocktails के बारे में बताऊंगा जो कि हर एक bartender को जानना ज़रूरी है। इस kind of like a just general knowledge, जिससे कि आप अपनी नॉलेज को पर्याप्त मात्रा में बढ़ा सकते हैं और ये आपको बहुत एंटरटेनिंग करने के और इंटरेस्टिंग बनाने के काम भी आएगी। तो गाइस, एंड तक वीडियो देखते रहिए।
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
पहला फैक्ट है, what is the oldest cocktail? The Sazerac was invented in 1838 by apothecary owner Antoine Peychaud in New Orleans. जो सबसे पुरानी क्लासिक cocktail है वो है सैजरैक। बहुत सी cocktail इनोवेट हुई थी, लेकिन एविडेंस और पुख्ता तथ्य के हिसाब से एक सैजरैक जो कि आज भी बहुत से बारों में वर्ल्ड फेमस है, तो यही cocktail सैजरैक जो कि कॉन्यैक ब्रांड के द्वारा बनाई जाती है। सैजरैक बेसिकली इस cocktail का नाम कॉन्यैक ब्रांड जो कि कॉन्यैक दे फोर्ज एंड फिल के नाम से इस cocktail का नाम सैजरैक पड़ा। Cognac brandy, absinthe, sugar and Peychaud bitters जो कि इनका होम इंग्रेडिएंट्स है, इसके थ्रू ये cocktail बनाई गई और आज भी ये cocktail बनाई जाती है। आज के टाइम में सैजरैक में राई विस्की कॉन्यैक की जगह बर्बन यूज़ कर सकते हैं और एब्सेंस की जगह हर्ब्स एंड यूज़ में लाते हैं। तो ये थी सबसे पुरानी क्लासिक cocktail Sazerac. Second fact है, who wrote the first cocktail book? Yes, most लोग जानते होंगे, Jerry Thomas wrote How to Mix Drink और the Bon Vivant's Companion in 1862। Yes, ये जो बुक है ये Jerry Thomas द्वारा सबसे पहले cocktail book लिखी गई। जेरेमिया पी थॉमस यानी Jerry Thomas, जो कि एक न्यूयॉर्क शहर में एक सैलून और यानी सैलून कहने का मतलब आज के टाइम पे सैलून का मतलब होता है कि बाल काटने की जगह, बट पहले सैलून का मतलब होता था बार। तो उनके वो संचालक थे, उनको उस टाइम का मिश्रण का वैज्ञानिक माना जाता था। वो cocktail को उन्होंने इतनी फेमस करी कि आज भी उनको गॉडफादर माना जाता है cocktail के इतिहास में। इसलिए उनको मिस्टर प्रोफेसर Jerry Thomas के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी सबसे पहली cocktail book जो Jerry Thomas ने लिखी थी। Third topic is how big the largest cocktail ever made. Mr. Nick Nicora set a Guinness World Record with a 10,499 gallon margarita in Sacramento, California, 2012. Oh my God, उनतालीस हजार सात सौ छियालीस litre margarita. I can't believe this, but it's true. ये गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो कि सबसे बड़ी cocktail. सोचो गिलास भी कितना बड़ा होगा। और आपको जानकर ये भी शौक होगा कि इस cocktail को पे करने के लिए भी शेकर भी उतने बड़े यूज़ किए गए। यस, सही सुना आपने, शेकर यानी कि आमतौर पर छोटे शेकर होते हैं, बट इस cocktail को प्रिपेयर करने के लिए कम से कम बुलडोजर या सैंड मेकर जैसे पीछे ट्रॉलीज होती हैं, इतने बड़े बड़े शेकर मशीनों द्वारा यूज़ करके ये वर्ल्ड रिकॉर्ड तैयार किया। बिल्कुल 13 जुलाई 2012 में ये इतिहास रचा गया मिस्टर Nick Nicora के द्वारा। I salute him. Fourth fact is, what is the most complicated cocktail for a bartender? You can believe the Commonwealth Games cocktail contains 71 ingredients to honor the 71 countries competing this 20th Commonwealth Games. That's true. Uh, हम एक cocktail में कम से कम एक या दो इंग्रेडिएंट्स और ज़्यादा से ज़्यादा हमने कितने 7, 8 या 9, हाँ 9, इतना इतना हम इंग्रेडिएंट यूज़ करके cocktail बना सकते हैं। But you can believe 71 ingredients, oh my god. और ये पिछले फैक्ट की तरह नहीं कि ये बहुत बड़े गिलास में 71 इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया होगा, नो। कूपे गिलास, यस कूपे गिलास यानी 120 एम एल का गिलास, उसमें 71 इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए इस cocktail को I don't believe but it's true. Yes, वाकई ये Commonwealth गेम जो कि हर कोई इस गेम्स और इवेंट्स को जानता है, जहाँ पर कि पूरे वर्ल्ड के लोग आकर पार्टिसिपेट करते हैं गेम्स, चाहे कैसे भी हो व्हाटएवर। तो एक Commonwealth गेम में एक cocktail कंपटीशन रखा गया था जिसमें 71 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें स्कॉटलैंड के टीम ने 71 कंट्रीज़ के इंग्रेडिएंट्स ही यूज़ किए। हाँ, खाली 71 इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, बट जो 71 कंट्री जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उन कंट्रियों के मेन इंग्रेडिएंट्स जो कि पॉपुलर और फेमस इंग्रेडिएंट्स तो वो यूज़ किया, जस्ट लाइक पाकिस्तान से सैफ्रॉन, राइट। इसी तरीके से जमैकन का cinnamon kind of like this, उन्होंने इस तरीके से ये cocktail प्रेप करी और जो कि अपने में ही एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। Really amazing. Fifth fact is what country invented the cocktails. Yes, बहुत से लोग के मन में मिथ रहता है किस कंट्री ने इनोवेट करी। While the United States is often credited with the innovation of the modern cocktail, Italy take the prize. Roman Emperor Nero physician wrote a treatise that he used wine, spirits and bitter with medicines. तो वाकई अगर उनकी टेस्टीज को पुख्ता सबूत मानकर चले तो इट्स ट्रू। वैसे भी पहले के ज़माने में जब alcohol नहीं हुआ करती थी या alcohol जब जानने में लोगों के आई, तब लोगों ने मोस्टली alcohol को एज अ मेडिसिन यूज़ किया, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद हुई। इसी तरीके से ही ये माना जाता है कि Italy ने ये उपाधि हासिल करी कि सबसे पहले cocktail उनकी कंट्री ने बनाई। Next amazing fact is what drink came before the cocktails, यानी कि cocktail से पहले कौन सी मिक्सिंग ड्रिंक थी। तो punch was invented in India 1500 years ago, made from sugar, spices, water, citrus, arrack. Punch credit goes to India. Yes, <laughs> yes, India. इसके सबूत ये हैं कि सूरत यानी गुजरात में मिस्टर जॉन अल्बर्ट, जो कि एक माइनिंग कंपनी के अंतर्गत काम करते थे, तब वो माइनिंग में देखते थे कि कुछ इंडियन मजदूर citrus अक्वाविते यानी अरक, यानी कि होम मेड स्पिरिट्स बोल सकते हैं इंडियन वे के मुताबिक, वो मिलाते थे, कुछ मसालेदार पानी मिलाते थे, रोज़ water मिलाते थे। इस तरीके से वो मिश्रण तैयार करते थे और वो पीते थे। तो मिस्टर अल्बर्ट ने ये चीज़ अपनी डायरी में लिखी थी, जिस वजह से ये प्रूफ माना गया है कि cocktail से पहले पंच थी जो कि India ने इनोवेट की। Next fact is where is the highest cocktail bar? Highest cocktail bar, 6 floor, 7 floor, 8 floor, 9 floor, 10 floor? No, on the 118th floor of Hong Kong's ICC Tower sites a rooftop bar called Ozone Bar. सही सुना आपने, 118 माला यानी 118 टॉप्स। सोचो इतना हाइट पे होगा, amazing. यहाँ तो mostly third floor fourth floor जाने में ही लोगों को परेशानी होती है और मोस्टली बार कंपनीज चाहते हैं कि वो मोस्टली ग्राउंड फ्लोर पे ही अपने बार को स्टैब्लिश करें, लेकिन हांगकांग में 118 यानी कि अगर एक लिफ्ट में भी एक फ्लोर 5 या 10 सेकंड में भी कवर करेगा तो कितना टाइम ले लेगा पहुंचने में। यानी वहाँ पहुंचने के लिए भी पेशेंस चाहिए गेस्ट को पार्किंग के बाद। It's great. और सोचो क्या नज़ारा होगा ऊपर से देखने में, पूरा हांगकांग सिटी विजुअल होता होगा और रात में तो वाकई amazing. तो ये है वर्ल्ड की सबसे highest established bar, Ozone bar, ICC Tower, Hong Kong. Next is most expensive cocktails.
What is most expensive cocktail? How much? एक लाख, दो लाख? नहीं, मोस्टली फाइव थाउजेंड भी बहुत ज़्यादा। तो yes, the most expensive cocktail is diamond is forever martini made from Ritz Carlton Tokyo. आपने सही सुना, रिट्ज कार्लटन टोक्यो में ये cocktail तैयार करी गई है, जिसमें एक carat diamond along with Absolut Alex vodka के साथ, जिसकी कीमत टोक्यो में टू मिलियन येन यानी कि eighteen thousand dollars. So expensive, really. This is fact. The last fact is the last but not least. What is the oddest cocktail ever invented? बहुत सी बनी है, but while there are likely plenty of strange drinks out there, the sourdough cocktail has to be one of the grossest invented in Dawson, Yukon Territory in Canada. This drink features amputated human toe. सुन के रोंगटे खड़े हो गए। आह, कनाडा में यूकॉन टेरिटरी में ये cocktail तैयार करी गई थी सोरटो के नाम से, जो कि अभी तक की सबसे वियर्ड, सबसे ऑडेस्ट, सबसे स्ट्रेंज cocktail मानी गई है। यू कैन बिलीव, जिसमें कि इसकी बेस cocktail है जो कि कैनेडियन ब्रांड में एक एम्प्यूटेड यानी प्रिजर्वेटिव रियल ह्यूमन टो को डिप किया जाता है, फिर ये सर्व किया जाता है। बट वहाँ के लोग डेयर अलाइव टाइप्स की चीज़ें करने में बिलीव रखते हैं, तो उनका मानना ये कि जब ये cocktail जब पीते हैं तो जब उसमें एम्प्यूटेड तो ड्रिंक सिप करते हुए तुम्हारे लिप्स पे टच होता है, तो that is a best part. कुछ लोग इसको एडवेंचर के तौर पे, कुछ लोग इसको पता नहीं, बट इट्स ओके। अगर ये cocktail है, एग्जिट करती है, तो कुछ ना कुछ बात है। तो ये है सबसे weird, oddest, strange cocktail in the world, sourdough.
तो गाइस ये थी nine amazing facts of cocktails. शायद आपको जानकर शौक भी लगा होगा, मज़ा भी आया होगा और सोचते होंगे कि वाकई ऐसी चीज़ें भी एग्जिस्ट करती हैं। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई हो। ऐसे ही बहुत सी amazing facts, वियर्ड facts बहुत सी हैं। जैसे जैसे मैं एक्सप्लोर करता रहूँगा वैसे वैसे ही मैं ऐसे कंटेंट तैयार करके आप लोगों के सामने वीडियो के द्वारा लाता रहूँगा। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए और जाते जाते please subscribe my channel and give like also. Thank you very much.